नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पर स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। आज हम बात करने वाले हैं कि कई बार इंजन में आ, कट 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 की साउंड आती है, राइट? मतलब टक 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 की साउंड आती है और मैकेनिक बोल देते हैं कि ये पूरा इंजन खुलेगा, सारा इंजन ओवरऑल होगा और लगभग पैंतीस से चालीस हज़ार का खर्चा, अलग अलग गाड़ी गाड़ी के हिसाब से अलग अलग खर्चा जो है वो बता देते हैं आपको। तो ये डायग्नोस करने का तरीका बड़ा सिंपल होता है, आपको कुछ नहीं, बिल्कुल बेसिक टूल्स चाहिए, एक स्क्रू ड्राइवर, एक सत्रह नंबर का पाना, क्योंकि मेरी जो गाड़ी ये है इसमें जो क्रैंक शाफ्ट का जो बोल्ट लगा है वो सत्रह नंबर का है, इसलिए मैं सेवनटीन एम एम का स्पैनर यूज़ कर रहा हूँ। और इसमें स्पेस नहीं है इसलिए मेरे को रिंग स्पैनर यूज़ करना पड़ रहा है। आप रैचेट का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे इंजन घुमाना थोड़ा ईजी हो जाता है। और एक मार्कर ले रखा है मैंने, इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, हालांकि खैर मैंने आपको दिखाने के लिए मार्कर का यूज़ करूँगा। तो जनरली हमारा आइडिया क्या है, पिस्टन को पहले मैं TDC पे लेके आऊँगा, टॉप डेड सेंटर पे। और ऑलरेडी मैंने आपको बता रखा है कि पिस्टन को TDC पे कैसे लेके आया जाता है। वीडियो में डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा मैं, तो वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं कि पिस्टन को TDC पर कैसे लेके आएँ। तो पहले TDC पे लेके आना है और TDC पे लाने के बाद में हल्का सा इंजन आगे घुमाना है जब ये स्क्रू ड्राइवर नीचे जाना शुरू करेगा। मैं आपको दिखाता हूँ, पहले इसको मैं TDC पे ले आता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूँ करना क्या है। काम आपको थोड़ा सा पेशेंस से करना पड़ता है। अभी मैंने क्रैंक शाफ्ट का जो मेरा बोल्ट है वहाँ पे मैंने अपना स्पैनर फंसा दिया। अगर आपके पास में रैचेट हो तो बड़ा सिंपल हो जाता है, बड़ा ईजी हो जाता है रैचेट के साथ में। और एक नंबर पिस्टन, हालांकि अभी मेरा ऑयल सम्प खुला ही है, आपको ये खोलने की ज़रूरत नहीं है, तो खुला ही तो मैं आपको बता देता हूँ। ये नंबर वन पिस्टन है, अभी बिल्कुल डाउन में है, इसको ऊपर में लेके जाऊँगा, TDC में लेके जाऊँगा और TDC के बाद में फिर आपको अगला स्टेप करना पड़ेगा, मैं वो दिखाता हूँ आपको। पहले इसको पिस्टन को ऊपर ले जाता हूँ और याद रखिएगा जिस टाइम पे भी आप इंजन घुमाते हैं तो आपको फ्रंट डायरेक्शन में ही इंजन जो है वो अपना घुमाना चाहिए, रिवर्स डायरेक्शन में इंजन बचें उसको घुमाने का। हल्का फुल्का चलता है, कंपनी रिकमेंड करती है कि 90 डिग्री तक आप चला सकते हैं, स्पेशली अगर आपका ऊपर कैम खुला है साथ में तब तो बिल्कुल मत कीजिए ये चीज़। मतलब अगर कैम शाफ्ट आपने निकाल रखी है या फिर कैम शाफ्ट की पुली जो है, मतलब स्पेशली अगर आपने टाइमिंग बेल्ट निकाल रखी है तब तो दोनों चीज़ों को अलग से ना घुमाएं। आपका जो क्रैंक शाफ्ट है और आपकी जो कैम शाफ्ट है उसको अलग से ना घुमाएं। तो अभी ऑलमोस्ट मेरे को लगता है मेरा पिस्टन चला ही गया TDC पे, एक बार देख लेते हैं। तो अभी ये पिस्टन ऑलमोस्ट टी डी पे पहुँच, TDC पे पहुँच चुका है। देखते हैं एक बार, थोड़ा मैं फ्रंट की तरफ में घुमा रहा हूँ क्रैंक शाफ्ट को अभी, तो ये हल्का सा ऊपर गया और अभी यहाँ पे रुक गया है, मतलब ये मेरा अभी TDC है, टॉप डेड सेंटर है। तो अभी ये जैसे ही हल्का सा नीचे की तरफ जाना शुरू करेगा, आप देखिएगा स्क्रू ड्राइवर जो मैंने फंसा रखा है हल्का सा है, ये नीचे की तरफ अभी देखो ये जाना शुरू किया ना इसने, ये यहाँ पे अपने को रुक जाना है, राइट।
इस पोजीशन में आने के बाद में मैंने अपने क्रैंकशाफ्ट को घुमाना बंद कर दिया है और स्क्रू ड्राइवर को मैंने बिल्कुल नहीं छेड़ा है, ये वहीं का वहीं है। और यहाँ पे अपने को बेसिकली करना क्या होता है, इसको पुश करना होता है ऊपर से, मतलब नीचे की तरफ दबाना होता है और देखना होता है कि यहाँ पे प्ले है या नहीं। तो अगर स्क्रू ड्राइवर नीचे जाता है आपका, मतलब आपका क्रैंकशाफ्ट में प्ले है, वहाँ पे बैरिंग जो है आपके कटे पड़े हैं, घिस गए हैं।
तो यहाँ पे बेसिक आइडिया मैं आपको बिल्कुल दे देता हूँ। ये मैं अभी गाड़ी के नीचे हूँ और ऑयल सम्प मैंने अपना निकाल रखा है। तो ये हमारी क्रैंकशाफ्ट है, ये जो है क्रैंकशाफ्ट है, ये मेन बेरिंग मतलब बेरिंग का कैप है, हालांकि इसके अंदर में मेन बेरिंग रहते हैं। और इस गाड़ी में जो नंबर टू और नंबर थ्री पिस्टन है उसके बीच में थ्रस्ट बेरिंग भी रहते हैं, पर थ्रस्ट बेरिंग का साइड प्ले का काम होता है, साइड प्ले को रोकना थ्रस्ट बेरिंग का काम होता है। बट जो आपकी कट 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 की साउंड आती है, मतलब अप डाउन करने पे, इंजन मूवमेंट होने पे जो कट कट की साउंड आती है, वो मेनली आपका जो Connecting Rod के बेरिंग होते हैं, Connecting Rod के बेरिंग में से आते हैं। अब Connecting Rod क्या चीज़ है, ये आपका पिस्टन है एक्चुअल में, और ये Connecting Rod के इसके में बेरिंग लग रखे हैं। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे आप टॉप में देखेंगे तो वो टॉप में आपको पिस्टन दिखाई दे रहा है वहाँ पे, और ये आपकी है Connecting Rod, ये जो पिस्टन को बांधे रखी है, राइट। ये साथ में आप थोड़ा क्लियर नहीं आ रहा है, ये जो है ना, ये आपकी Connecting Rod है, और Connecting Rod के सहारे यहाँ पे आपका क्रैंकशाफ्ट के साथ में पिस्टन बंधा पड़ा है। इस ये जो गोला है यहाँ पे आपका पिस्टन बंधा पड़ा है ऐसे क्रैंकशाफ्ट के साथ में। अब क्रैंकशाफ्ट मैं ज़्यादा मतलब अंग्रेजी नहीं बोलता हूँ, बिल्कुल देसी भाषा में बात करता हूँ। मान लीजिए कि क्रैंकशाफ्ट आपकी एक सिंपल सी एक पाइप है, उस पाइप के साथ में आपके पिस्टन जो है वो बंद रखे हैं इन बेरिंग के सहारे में। Connecting Rod है, Connecting Rod आपके इन बेरिंग्स के सहारे आपकी एक पाइप के साथ में बंद रखी है। अब जब हम इंजन घुमाएंगे ऊपर की तरफ, जब हमारा इंजन जाएगा जिस टाइम पे, तो लोड कौन से एंड पे पड़ेगा। मान लो पाइप के ऊपर मैंने एक गोला सा बांध रखा है, जब इस पाइप को मैं ऊपर की तरफ धकेलना शुरू करूंगा, मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो ये तो अंदर में इसका जो डायामीटर है, मतलब अंदर में जो इसका होल है, अभी बेरिंग पे लोड पड़ना शुरू होगा, मतलब पिस्टन के जो कनेक्ट आपकी Connecting Rod है वहाँ पे जो बेरिंग है उसमें लोड पड़ना शुरू होगा। तो आपका जो क्रैंकशाफ्ट है उसका कांटेक्ट अभी नीचे वाले बेरिंग के साथ में है, यहाँ पे लास्ट वाले बेरिंग के साथ में। पर जब ये बिल्कुल टॉप पे पहुँच जाएगी, जब आपका जो क्रैंक घूम के और पिस्टन आपका एकदम टॉप पे पहुँच जाएगा जिस टाइम पे, तो हल्की सी अगर प्ले आती है इसके बीच में, तब मतलब आपका जो बेरिंग है इसके अंदर में वो ख़राब हो रखा है। यही तरीका बेसिकली चेक करने का होता है इन वाले बेरिंग को, जो आपके Connecting Rod के बेरिंग होते हैं, इसी को हम चेक कर रहे हैं और इसी की कट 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 की आवाज़ आती है कई बार में। हालांकि बहुत सारे पार्ट्स होते हैं जो आवाज़ करते हैं, तो मेनली इसकी आवाज़ आती है। तो अगर आप बेरिंग चेंज कर देते हैं तो बेरिंग चेंज करने से आपका काम बन सकता है। जहाँ पे आपके पच्चीस तीस हज़ार लगने हैं, वहाँ पे चार पाँच हज़ार में आपका मेनली काम हो जाता है। बेसिकली होता है कि आप घर पे भी कर सकते हैं, कैप यहाँ से निकालनी पड़ेगी आपको, बेरिंग आपको नए लाने पड़ेंगे, उसके बाद में सरफेस करनी पड़ेगी क्रैंक आप, जो आपके क्रैंक शाफ्ट है, जो जर्नल है, उसको भी थोड़ा सा सरफेस करना पड़ेगा।
Wet and dry emery emery paper के साथ में। हालाँकि देखूँगा अगर मेरे बेरिंग ख़राब निकलते हैं तब आपको मैं दिखाऊँगा कि कैसे करते हैं। सही होंगे तो फिर किस लिए फालतू में पंगे लेने हैं। <laughs> तो यही बेसिक आइडिया है। इस आइडिया से ही आपको जो नॉकिंग साउंड है आपकी Connecting Rod की स्पेशली, जो रॉड नॉक जिसको हम बोलते हैं, उसका हम पता करते हैं ईजिली।
तो यहाँ पे पहले मैं निशान लगा लेता हूँ मार्कर से, आपके लिए देखना थोड़ा सा ईजी हो जाएगा, नहीं तो दिखाई नहीं देगा ये। तो ये मैंने मार्कर से निशान लगा लिया है। अभी मैं इसको ऊपर से पुश करूँगा, तब ध्यान दीजिएगा अगर पिस्टन नीचे जाता है, मतलब हल्की सी भी मूवमेंट होती है, तब हमारे रॉड नॉक है। तो ये मैं दबा रहा हूँ अभी ज़ोर से और नहीं जा रहा है, बिल्कुल भी नीचे नहीं जा रहा है। ये हाथ से मैं पुश कर रहा हूँ और यहाँ पे कोई मूवमेंट नहीं है, मतलब ये वाले पिस्टन में कोई दिक्कत नहीं है, ये वाले पिस्टन के बेरिंग में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और ये एकदम सही है। इसी तरह से अपने को नेक्स्ट वाला चेक करना है। तो ये वाला पिस्टन अभी ऑलमोस्ट <clears throat> बीडीसी पे है, मतलब बॉटम डेड सेंटर पे है। इसको पहले मैं ऊपर लेके आता हूँ, फिर जैसे ही नीचे जाना शुरू करेगा ये हल्का सा, उस टाइम पे आपको दिखाता हूँ। ये अभी TDC पे आ चुका है, अभी टॉप डेड सेंटर पे आ चुका है। तो इसको क्रैंकशाफ्ट को हल्का सा और घुमाऊंगा, जैसे ही नीचे जाना शुरू करेगा वहाँ पे रुक जाऊंगा। तो ये नीचे जाना शुरू किया, अभी यहाँ पे मुझे रुक जाना है और फिर यहाँ पे मुझे प्ले चेक करनी है कि पिस्टन में प्ले है कि नहीं है। तो ये मैंने निशान लगा दिया है यहाँ पे। अभी हमारे को प्ले चेक करनी है कि है कि नहीं है। तो इसको दबाऊंगा ऊपर से मैं और देखेंगे ये नीचे नहीं जा रहा है, तो फिर एकदम फर्स्ट क्लास है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है।
तो इसी तरह से आपको सारे पिस्टन चेक करने हैं वन बाय वन करके। पहले TDC पे लेके आना है, उसके बाद में हल्का सा जैसे नीचे जाना शुरू करेगा फिर आपको प्ले चेक करनी है। तो अगर तो वहाँ पे प्ले आती है, मतलब आपके Connecting Rod के जो बेरिंग है वो कट रखे हैं, वो आपको रिप्लेस करने पड़ेंगे, सस्ते में आपका काम हो सकता है। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।